आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं cake की ऐसी recipe कि वीडियो देखने के बाद आप तुरंत बनाएँगे, ये मेरी गारंटी है। तो चलें शुरू करते हैं बनाना। तो ये हमने ले लिया है cake का चूरा। cake का ऑर्डर हम लेते हैं और जब हम बनाते हैं तो चूरा बच जाता है, तो उसको हम कई सारे चीज़ों में यूज कर लेते हैं, लेकिन सबके पास ये चूरा नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप परेशान मत होइए। आप नॉर्मल Parle-G बिस्किट ले लीजिएगा और उसको पीस लीजिएगा और उसमें दो से तीन चम्मच बटर डाल दीजिएगा और अच्छे से मिला लीजिएगा, तो उससे भी बनाएंगी तो बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। तो ये हमने दो गिलास ले लिया है। अब ये हमने लिया है व्हिप्ड क्रीम, जिसको हमने व्हिप कर लिया है, जिसका कि बहुत सारा वीडियो हमने बनाया हुआ है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। अब उसमें हमने थोड़ी सी क्रीम डाल दिया है। अब ये जो cake का चूरा है इसको इसमें डाल देंगे इस तरह से, क्योंकि मेरे यहाँ तो अक्सर ही बच जाता है, कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा बच जाता है, तो उसका हम फिर से cake बना लेते हैं और बहुत ही अच्छा cake बनता है। तो ये हमने दोनों गिलास में चूरा डाल दिया है। अब ये हमने ले लिया है पाइनएप्पल क्रश, ये भी आराम से मिल जाता है बाज़ारों में, हर दुकान पे मिल जाता है। आप कहीं भी ले लेंगी ना, जहाँ परचून की दुकान होगी वहाँ पे आपको ये पाइनएप्पल क्रश मिल जाएगा। अब इसके ऊपर हम क्रीम डाल देंगे चारों तरफ से इस तरह से, और इसमें भी डाल देंगे। अब ये जो cake का चूरा है फिर से इसके ऊपर डाल देंगे। ये अभी-अभी मैंने एक ऑर्डर का cake बनाया है और ये चूरा बच गया है, तो मैंने सोचा चलो एक recipe ही आप लोगों को बता देती हूँ इससे कि कितनी आसानी से बन जाता है ये। इसी तरह से इस वाले गिलास में भी डाल देंगे। ये लीजिए। अब इसके ऊपर से हम फिर से क्रीम लगा देंगे। आप लोग मेरे घर आइए तो हम आपको बना करके खिलाएंगे। अभी भी आप सोच सकते हैं कि मेरे घर में रखा हुआ है, कोई मेहमान आते हैं तो हम इसी को खिला देते हैं, क्योंकि घर में हमारे कोई नहीं खाता, ना बच्चे खाते हैं ना हमारे पतिदेव खाते हैं। तो ये हमने अच्छे से क्रीम लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम पाइनएप्पल क्रश डाल देंगे।
और थोड़ा सा हम डाल देंगे इसके ऊपर कलरफुल बॉल्स। ये तो सिर्फ सजावट के लिए है, कोई ज़रूरी नहीं है डालना। अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो मत डालिए। ड्राई फ्रूट डाल दीजिए। ये मेरे पास चेरी रखी हुई है, इसको रखा देते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया cake बन के हमारा तैयार हुआ है। जिसको भी आप खिलाएंगे ना वो बहुत खुश हो जाएगा। तो आप लोग Parle-G biscuit से बनाइएगा और खिलाइएगा सबको।
तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर कर सकते हैं।
अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो।
इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी मेरा पेज है, उस पर भी आप जा कर के फॉलो कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं किसी नई recipe के साथ। Thank you, good.